हाय मेरे प्यारे दोस्तों, मैं Raj Amresh stepping stone channel पर आपका स्वागत करता हूं। हम लोग profit and loss का पार्ट तीन पढ़ेंगे। पहले मैं कुछ समझा देता हूं, फिर प्रश्न पे आएंगे। <clears throat> जैसे मैं कोई वस्तु खरीदा पाँच सौ रुपये में, ठीक है, पाँच सौ रुपये में कोई वस्तु खरीदा, लाभ पर बेचना चाहते हैं दस प्रतिशत लाभ पर, तो दस प्रतिशत लाभ के फ्रैक्शन एक बटा दस, दस प्रतिशत लाभ का क्या हो जाएगा एक बटा दस। अब दस रुपया में जो वस्तु खरीदे हैं उसको एक रुपये लाभ में बेचना चाहते हैं तो ग्यारह रुपये में बेचेंगे, तो ग्यारह रुपया में बेचेंगे। तो इस तरह से ग्यारह रुपये में बेचेंगे दस रुपया का सामान, दस का मान है पाँच सौ, तो एक का मान पचास, तो ग्यारह का मान पाँच सौ पचास, ठीक है। हम किसी को दे दिए पाँच सौ पचास में, अब कोई और जो है वह पाँच प्रतिशत हानि पर इसे बेचता है, तो पाँच प्रतिशत हानि पर बेचेगा तो देखिएगा पाँच प्रतिशत हानि का फ्रैक्शन एक बटा बीस, क्या पाँच प्रतिशत हानि का फ्रैक्शन एक बटा बीस। अब बीस रुपया का सामान उन्नीस रुपया में बेचेंगे तो उन्नीस बटा बीस, उन्नीस बटा बीस, बीस का मान है पाँच सौ पचास, क्रय मूल्य बीस का मान पाँच सौ पचास, इसे ही कट गया, तो दो का मान पचपन, तो एक का मान पचपन बटा दो, तो उन्नीस का मान तो उन्नीस से गुना कर देंगे। तो इस तरह से अगला का क्रय मूल्य निकालते चले जाएंगे, या फिर इसको एक लाइन में भी बना सकते हैं। कैसे देखिए, कोई वस्तु खरीदे पाँच सौ में, ठीक है, दस प्रतिशत लाभ पर बेचते हैं, तो दस प्रतिशत लाभ का फ्रैक्शन हम बोले थे कि इस तरह से भी तैयार कर सकते हैं, एक सौ दस बटा सौ, लाभ का फ्रैक्शन जोड़ के हानि का फ्रैक्शन घटा के, छूट का फ्रैक्शन घटा के, अधिक का फ्रैक्शन जोड़ के। तो पाँच सौ रुपये में खरीदी गई वस्तु को दस प्रतिशत लाभ पर बेचेंगे तो कितना में बेचेंगे, एक सौ दस बटा सौ में। हम जिसको दिए वो पाँच प्रतिशत हानि पर बेचा, तो पाँच प्रतिशत हानि का फ्रैक्शन पंचानवे बटा सौ, दो शून्य से दो शून्य कट गया, इस शून्य से शून्य कट गया, ठीक है, पाँच से दो, पाँच से उन्नीस, उतना ही आ गया ना क्या, या फिर पाँच से उन्नीस नहीं नहीं काट के पाँच से पाँच, सॉरी पाँच दूना दस, अब पाँच से पाँच काट दिए, एक बार में काट दीजिए, तो बात तो वही है, पंचानवे गुने ग्यारह आ गया बटा दो, तो जो भी आ जाए सॉल्व करके, तो हम इस तरह से भी निकाल सकते हैं। दोनों तरह से आपको बतलाएंगे अभी प्रश्न को बनाना, ठीक है। देखिए आपके सामने प्रश्न है, रमन ने एक घड़ी दस प्रतिशत लाभ पर ब्रजेश को दिया। रमन ने एक घड़ी दस प्रतिशत लाभ पर ब्रजेश को दिया। ब्रजेश क्या किया कि उसे फिर पाँच प्रतिशत हानि पर अरुण को दे दिया। अरुण ने बीस प्रतिशत लाभ पर बारह हजार पाँच सौ चालीस रुपये में मोहन को दे दिया। मोहन, मोहन को दे दिया। तो रमन का क्रय मूल्य पूछ रहा है। दोनों तरह से बतलाते हैं। रमन माना एक सौ रुपया में खरीदा। अब एक सौ रुपया में रमन खरीद के दस प्रतिशत लाभ पर बेचा है तो एक सौ दस बटा सौ में बेचेगा। एक सौ रुपया में कोई सामान खरीद के लाभ पर बेचेगा तो ज़्यादा में बेचेगा, और दस प्रतिशत लाभ का फ्रैक्शन एक सौ दस बटा सौ, ज़्यादा में बेचेगा तो ज़्यादा करने के लिए ज़्यादा वाला को ऊपर। चलिए अब है ये किसको दिया, रमन किसको दिया, तो ब्रजेश को दिया। अब ब्रजेश इतना रुपए में खरीदा है, ब्रजेश इतना रुपए में खरीदा है, ये खरीद के क्या किया कि पाँच प्रतिशत हानि पर दे दिया किसे, अरुण को। अब इतना रुपए में कोई खरीद के हानि पर देगा तो कम में बेचेगा, पाँच प्रतिशत हानि का फ्रैक्शन पंचानवे बटा सौ, कम में बेचेगा तो कम करने के लिए कम वाला के ऊपर ज़्यादा वाले को नीचे। अब है अरुण क्या किया कि फिर बीस प्रतिशत लाभ पर इतना में खरीद के अब बीस परसेंट लाभ पर मोहन को दे दिया। तो इतना में खरीद कर बीस परसेंट लाभ पर देगा तो इतना में देगा। इस तरह से मोहन इसे खरीदा इतना रुपए में, और कह रहा है कि मोहन का क्रय मूल्य है बारह हजार पाँच सौ चालीस। मोहन इतना रुपए में खरीदा और कह रहा है कि मोहन का क्रय मूल्य बारह हजार पाँच सौ चालीस। तो जब दोनों, दोनों है मोहन का ही क्रय मूल्य तो दोनों बराबर होगा कि नहीं। इसको काट लेंगे, क्या शून्य से शून्य कट गया, शून्य से शून्य कट गया, ठीक है। उन्नीस पचे पंचानवे, उन्नीस से इसको काटेंगे, उन्नीस छक्का एक सौ चौदह, तो ग्यारह, तो उन्नीस छक्का एक सौ चौदह, ग्यारह छक छियासठ, छः दूना बारह, पाँच दूना दस से एगो जीरो कट जाएगा। तो इस तरह से आ गया एक्स बराबर, ये बटा में है तो उधर गुना में चल जाएगा, तो एक पर तीन शून्य। गड़बड़ हो गई क्या? अच्छा ये जीरो तो बचल ही था ना, तो ये दस बार में कटेगा, तो एक और जीरो, तो दस हजार रुपये, ठीक है। ये एक तरीका हो गया। अब है दूसरा तरीका, दूसरा मेथड। देखिए दूसरा मेथड है, दूसरा मेथड क्या है, बस इसी को थोड़ा सा सोचना है अलग, कि बारह हजार पाँच सौ चालीस रुपये में मोहन खरीदा है, ठीक है। अब मोहन को कौन दिया, तो मोहन को दिया अरुण। कितना प्रतिशत लाभ पर, तो बीस परसेंट लाभ पर, तो बीस परसेंट लाभ का फ्रैक्शन एक बटा पाँच। तो इतना रुपए में मोहन खरीदा, अरुण दिया मोहन को इतना रुपए में। अब पाँच रुपया का सामान एक रुपये लाभ पर देता है, यानी छः रुपये में देगा, और छः रुपये में दिया इतना में दिया, ठीक है।
एक ही बार में बना देते हैं, अलग अलग फिर निकालने में प्रॉब्लम हो जाएगी आप लोग को, एक ही बार में बनाते हैं, शुरू से ही चलते हैं। माना एक रुपये में खरीदा, कौन खरीदा? रमन। रमन का क्रय मूल्य पूछ रहे हैं, माना रमन एक रुपये में खरीदा, दस प्रतिशत लाभ पर ब्रजेश को दिया है, दस प्रतिशत लाभ का फ्रैक्शन एक बटा दस, यानी दस रुपये का सामान एक रुपया लाभ में देगा तो ग्यारह बटा दस में दिया, ठीक है। फिर है पाँच प्रतिशत हानि पर अरुण को दिया तो पाँच परसेंट हानि तो एक बटा बीस यानी उन्नीस बटा बीस में बेचेगा। बीस रुपया, बीस रुपये के सामान पर एक रुपये हानि में बेचा तो उन्नीस बटा बीस में बेचेगा, तो उन्नीस बटा बीस में बेचा अरुण। फिर अरुण क्या किया, सॉरी ब्रजेश बेचा, ब्रजेश अरुण को दिया, अरुण क्या किया बीस परसेंट लाभ पर यानी एक बटा पाँच, एक बटा पाँच यानी पाँच रुपये का सामान छः रुपये में बेचेगा क्या, तो छः बटा पाँच में बेचा। इस तरह से कितना में बेचा है, तो बेचा है बारह हज़ार पाँच सौ चालीस रुपये। एक्स का मान निकाल लेना है, वही बात है ना। ये जीरो से जीरो काट देते ग्यारह बटा दस होता, पाँच से ही काट देते तो उन्नीस, आई बीस होता तो उन्नीस बटा बीस है, इसको काट देते जीरो से जीरो, दो से छः आई पाँच, तो छः बटा पाँच है, इसको सॉल्व कर लेंगे आ जाता है, कोई फर्क पड़ा है, ठीक है। तो उससे अच्छा इससे बना लेंगे ना। चलिए नेक्स्ट प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। मेरे समझ से आप लोग समझ गए होंगे। देखिए नेक्स्ट प्रश्न, नेक्स्ट प्रश्न है, कह रहा है कि राम ने एक पंखा बारह प्रतिशत हानि पर गणेश को दिया, तो माना राम एक सौ रुपया में खरीदा होगा, बारह प्रतिशत हानि में दिया, बारह प्रतिशत हानि का फ्रैक्शन अठासी बटा सौ। अब एक सौ रुपया के सामान हम खरीदे हैं, बारह परसेंट हानि पर देंगे तो कम में देंगे ना, तो अठासी बटा सौ। फिर क्या किया कि वह दस प्रतिशत लाभ पर माधुरी को दे दिया, गणेश इतना में खरीद का दस परसेंट लाभ पर माधुरी को दे दिया, तो माधुरी इतना में खरीदी होगी। माधुरी क्या की है खरीद का पंद्रह प्रतिशत हानि पर जयंत को दे दी, यानी पचासी बटा सौ में दे दी होगी। इस तरह से इसका आ गया आठ सौ बाईस दशमलव आठ जीरो रुपये। जयंत इसका मूल्य कितना चुकाया, आठ सौ बाईस दशमलव आठ जीरो, दशमलव काट के बटा में सौ, सौ से सौ कट गया, ठीक है। अब काटिए, शून्य से ही शून्य काट दीजिए, ग्यारह से इसको काटेंगे तो ग्यारह सते सतहत्तर, तो बच जाएगा पाँच दो ग्यारह चौक चौवालीस, आठ आठ ग्यारह आठ अट्ठासी, सत्रह पचे पचासी, सत्रह से ही काटिए, सत्रह चौका अड़सठ, तो छः आठ, सत्रह चौका अड़सठ, चौवालीस दूना अट्ठासी, पाँच दूना दस से एगो जीरो कट गया, तो एक्स बराबर आ गया एक पर तीन शून्य, तो एक हज़ार रुपये।
ठीक है, एक हज़ार रुपये में कौन खरीदा था? तो राम खरीदा था एक हज़ार रुपये में। ठीक है, अगर इसी में आगे पूछ देता तो राम अगर बारह परसेंट हानि के बजाय बीस परसेंट लाभ पर बेचना चाहता तो कितना में बेचता? तो एक हज़ार के एक सौ बीस बटा सौ कर देते। कुछ प्रॉब्लम है इसमें? बारह सौ में क्या कहता? इतना कहने के बाद ई न पूछ के कि राम कितना में खरीदा, यह न पूछ के कहता कि राम बीस परसेंट बारह परसेंट हानि के बजाय बीस परसेंट लाभ में बेचता तो कितना में बेचता? तो बारह सौ में बेचता। कोई दिक्कत है? किसी का पूछेगा तो बतला देंगे। अब देखिए नेक्स्ट प्रश्न, नेक्स्ट प्रश्न है, कह रहा है ए ने एक रेडियो खरीदा तथा इसकी मरम्मती पर एक सौ दस रुपये खर्च किया। माना एक सौ रुपये में हम खरीदे कोई रेडियो, एक सौ दस रुपया खर्च किए, तो ये भी तो लागत में चला गया ना। क्या एक सौ दस रुपये क्या हम फ्री में जाने देंगे कि हम जो लगाए हैं पैसा सामान, खराब सामान खरीद के उसको बनवाएं, तो बनवाने में जो पैसा लगा वो भी तो मेरा लागत मूल्य ही होगा। तो लागत मूल्य मेरा इतना हो गया। अब इतना रुपये लगा के ए ने इतना रुपये लगा के बीस परसेंट लाभ पर बी को दे दिया, तो इतना का एक सौ बीस बटा सौ में देगा। बी इतना में खरीदा, बी फिर सी को दस प्रतिशत हानि पर दे दिया तो नब्बे बटा सौ में देगा। सी इतना में खरीदा, सी क्या किया है कि दस प्रतिशत लाभ पर फिर डी को दे दिया तो दस परसेंट लाभ पर देगा तो एक सौ दस बटा सौ में देगा। इस तरह से इसका मूल्य हो गया ग्यारह सौ अट्ठासी रुपये। काट दीजिए, दो शून्य से दो शून्य कट गया, इस शून्य से शून्य कट गया, बारह से काट, ग्यारह से काट दीजिए इसको, एक जीरो आठ, बारह नमा एक सौ आठ से एक सौ आठ कट गया, तो एक्स प्लस एक सौ दस बराबर एक हज़ार आ गया, तो एक्स बराबर, तो एक्स बराबर आ गया आठ सौ नब्बे रुपये। तो इस तरह से आठ सौ नब्बे रुपये में कौन खरीदा था? ए खरीदा था। अगर कहता कि अब यह पच्चीस प्रतिशत लाभ पर बेचना चाहता है तो कितना में बेचेगा, तो इसी का एक सौ पच्चीस बटा सौ कर देते। क्या? अब देखिए, कुछ समझाने से पहले थोड़ा फैन ऑन कर लेता हूँ, काफ़ी गर्मी है। अब आगे भी समझाता हूँ आप लोग को, समझिएगा।
अगर हम कोई सामान पाँच सौ रुपये में खरीद के लाएं, हम चाहते हैं कि हम इस पर पचास रुपये लाभ कमाएं, तो हम लिख के कितना रखेंगे? पाँच सौ पचास। क्या पचास रुपये लाभ केवल कमाना चाहेंगे तो पाँच सौ पचास लिख के रखेंगे, पाँच सौ पचास में बेचेंगे। हम चाहते हैं कि ना हम पैंतालीस रुपये छूट भी दें इसको, जो हमसे खरीदने हैं, हम पाँच सौ में खरीद के लाए हैं, हम चाहते हैं कि फैन ऑफ कर देते, रुक जाइए। देखिए, हम पाँच सौ में कोई वस्तु खरीद के लाए हैं, हम चाहते हैं कि जो हमसे खरीदने आए उससे हम पचास रुपये लाभ कमाएं, तो पाँच सौ पचास लिख के रखेंगे। लेकिन नहीं, हम यह सोचे कि हम पचास रुपये लाभ तो कमाएंगे ही, जो हमसे खरीदने आएगा उसको पैंतालीस रुपये छूट भी देंगे, तो पैंतालीस रुपये छूट देंगे तो और पैंतालीस रुपये ज़्यादा लिख के रखेंगे, यानी पाँच सौ पंचानवे लिख के रखेंगे। पाँच सौ पंचानवे लिख के रखेंगे, पैंतालीस रुपया छूट देंगे, पाँच सौ पचास में बेचेंगे, हमारा पचास रुपया लाभ हो जाएगा। आप इससे क्या समझे कि केवल लाभ चाहते तो ज़्यादा लिख के रखते हैं, अगर छूट भी देना चाहते हैं तो और ज़्यादा लिख के रखेंगे। यही ना समझे कि हम जितना में खरीद के लाए हैं, खरीद के लाए हैं मतलब क्रय मूल्य, क्या लागत मूल्य, क्रय मूल्य सब एक होता है, और अंकित मूल्य, निर्धारित मूल्य, छपा हुआ मूल्य, ये सब एक होता है। अंकित मूल्य, निर्धारित मूल्य, छपा हुआ मूल्य, ये सब एक होता है। लागत मूल्य, क्रय मूल्य एक होता है। तो हम देखते हैं कि अगर हम किसी को छूट देना चाहते हैं तो ज़्यादा लिख के रखेंगे, लाभ चाहते हैं तो और ज़्यादा लिख के रखेंगे। आपके पास जो फ्रैक्शन होता है एक सौ दस बटा सौ या पंचानवे बटा सौ, उसमें से ज़्यादा करने के लिए ज़्यादा वाला को ऊपर लिखते हैं और कम वाला को नीचे कर देते हैं। अगर इसी में से इसको अगर सजाना हो, हमको किसी चीज़ का मान बढ़ाना है तो सौ को ऊपर रख-, रखेंगे, पंचानवे को नीचे। इसको सजाना है, ज़्यादा करना है तो सौ को एक सौ दस को ऊपर रहने देंगे, सौ को नीचे रखेंगे। और कम करना होगा तब तो सौ को ऊपर कर देंगे, एक सौ दस को नीचे, कम हो जाएगा। तो इतना बात समझ गए। अब समझिए लाभ बराबर क्या होता है, विक्रय मूल्य माइनस क्रय मूल्य। हानि बराबर क्या होता है, लाभ कब होगा, जब हम ज़्यादा में बेचेंगे या कम में खरीदेंगे। हानि कब होगा, तो लॉस होगा कब, जब हमारा सीपी ज़्यादा होगा, क्रय मूल्य ज़्यादा होगा और विक्रय मूल्य कम होगा। हम कम, कम में, कम में खरीदेंगे, ज़्यादा में बेचेंगे तो लाभ होगा, और ज़्यादा में खरीद के लाए हैं और कम में बेचेंगे तो हानि हो जाएगी। तो क्रय मूल्य माइनस विक्रय मूल्य। और लाभ या हानि की गणना किस पर की जाती है, क्रय मूल्य पर। अर्थात लाभ प्रतिशत या हानि प्रतिशत बराबर होता है, लाभ रहेगा तो लाभ या हानि रहेगा तो हानि, और गुने सौ, अब बटा में हमेशा क्रय मूल्य। ठीक है, लाभ या हानि परसेंट बराबर क्या होता है? लाभ गुने सौ बटा क्रय मूल्य। हानि परसेंट बराबर होता है हानि गुने सौ बटा क्रय मूल्य। छूट, छूट बराबर क्या होता है? तो छूट बराबर होता है अंकित मूल्य माइनस विक्रय मूल्य। हम जितना दाम लिख के रखे हुए हैं उसमें से हम जितना में बेचे हैं वो घटा देंगे तो हमारा छूट हो जाएगा। ठीक है, जब कब? जब लाभ नहीं चाहेंगे तब। ठीक है, अब देखिए तो छूट बराबर होता है अंकित मूल्य माइनस विक्रय मूल्य। और छूट की गणना होती है अंकित मूल्य पर, तो छूट प्रतिशत बराबर होता है छूट गुने सौ बटा अंकित मूल्य। छूट प्रतिशत बराबर क्या होता है? छूट गुने सौ बटा अंकित मूल्य। इतना याद रहेगा। अब इस पर प्रश्न देखते हैं, मिटा दे। इस बात को ध्यान रखिएगा कि हम किस कोई वस्तु खरीदे हैं, छूट देना चाहते हैं तो ज़्यादा लिख के रखेंगे, लाभ चाहते हैं तो और ज़्यादा लिख के रखेंगे। ठीक है, ज़्यादा करने के लिए फ्रैक्शन में से ज़्यादा वाला को ऊपर कम वाले को नीचे, कम करने के लिए कम वाले को ऊपर ज़्यादा वाले को नीचे रखते हैं। इतना बात अगर याद हो गया तो आसानी से बन जाएगा। कुछ इंपॉर्टेंट प्रश्न हैं जो अक्सर एग्जाम में पूछे जाते हैं। देखिए क्या है, सो कह रहा है कि कोई वस्तु तीन सौ तैंतालीस रुपये में खरीद के लाएं। ठीक है, कह रहा है कि एक व्यक्ति एक सिलाई मशीन तीन सौ तैंतालीस रुपये में खरीदा, वह इस पर कितना मूल्य अंकित करे कि तीस प्रतिशत छूट देने के बाद भी बीस प्रतिशत लाभ हो। तीन सौ तैंतालीस रुपये में खरीद के लाया है। ठीक है, अब इसको कह रहा है कि हम कितना मूल्य अंकित करें कि छूट देने के बाद भी लाभ हो। तो छूट कै परसेंट है? तो छूट है तीस परसेंट, तीस परसेंट छूट का फ्रैक्शन सत्तर बटा सौ। अब तीन सौ तैंतालीस रुपये में हम खरीद के लाए हैं, छूट देना चाहते हैं तो इससे ज़्यादा लिख के रखेंगे कि कम? हम खुद खरीद के लाए हैं तीन सौ तैंतालीस में, हम चाहते हैं कि हमसे जो खरीदने आए उसको हम छूट दे, तो छूट देंगे तो इतना पर छूट दे देंगे तब तो हमारा हानि हो जाएगा। तो इससे ज़्यादा लिख के रखेंगे, तो ज़्यादा लिख के रखेंगे तो सौ बटा सत्तर इतना लिख के रखेंगे, छूट देंगे ना हमारा लाभ होगा ना हानि होगा। लेकिन कह रहा है कि नहीं, हमको लाभ भी होना चाहिए। कितना? बीस परसेंट। बीस परसेंट लाभ का फ्रैक्शन अब बीस परसेंट लाभ चाहते हैं तो और ज़्यादा लिख के रखेंगे तो एक सौ बीस बटा सौ। क्या इस तरह से सौ से सौ कट गया, शून्य से शून्य कट गया, सात से इसको काट दीजिए उनचास बार में। तो इसको सॉल्व करेंगे तो बारह नमा एक सौ आठ का आठ हासिल दस, बारह चौक अड़तालीस दस अंठावन। तो इस तरह से हम पाँच सौ अट्ठासी रुपये लिख के रखेंगे, पाँच सौ अट्ठासी रुपये लिख के रखेंगे, तीस परसेंट छूट देंगे, उतना में बेच देंगे, उतना में बेच देंगे तो हमारा बीस परसेंट लाभ हो जाएगा, है ना। इस तरह से आप समझ गए होंगे। चलिए नेक्स्ट प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। हमारा नेक्स्ट प्रश्न देखिए क्या है। सो इसी टाइप का प्रश्न एक और लेते हैं। क्या कह रहा है कि एक दुकानदार एक वस्तु के अंकित मूल्य पर दस प्रतिशत छूट देकर छूट देता है। दस सौ अस्सी रुपये में खरीदी गई वस्तु पर वह पच्चीस प्रतिशत लाभ प्राप्त करना चाहता है, तो उसका अंकित मूल्य क्या होगा। तो कह रहा है कि दस सौ अस्सी रुपये में खरीदा है। अब दस सौ अस्सी रुपये में हम कोई सामान खरीद के लाए हैं, हम छूट देना चाहते हैं दस प्रतिशत, तो ज़्यादा लिख के रखेंगे तो सौ बटा नब्बे, दस परसेंट छूट का फ्रैक्शन नब्बे बटा सौ, लेकिन ज़्यादा लिख के रखेंगे तो सौ बटा नब्बे हो जाएगा। अब कह रहा है कि पच्चीस प्रतिशत लाभ भी चाहता है, तो इतना कब लिख के रखते, जब लाभ या हानि नहीं चाहते तब। लेकिन हम लाभ भी चाहते हैं पच्चीस प्रतिशत, तब तो और ज़्यादा लिख के रखेंगे क्या, तो इतना रुपया लिख के रखेंगे। अब पूछ रहा है तो अंकित मूल्य बताइए, तब इसको सॉल्व कर लीजिए, अंकित मूल्य आ जाएगा। सौ से सौ कट गया, जीरो से जीरो, बारह नमा एक सौ आठ, गुना कर दीजिए। सौ होता तो बारह सौ हो जाता, पच्चीस को बारह बेरा और पढ़ेंगे तो तीन सौ, तो बारह सौ और तीन सौ इस तरह से हमारा आ गया पंद्रह सौ रुपये अंकित मूल्य। ठीक है, इसको समझ गए। इसको बढ़िया से आप देख लीजिएगा तीन चार बार ताकि समझ में आ जाए। आगे जो बतलाएंगे वो बहुत इंपॉर्टेंट है। ठीक है, इतना ही रहने देते हैं। नमस्कार, भारत माता की जय।